हेलो एवरीबॉडी, इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर किसी ने आपको चेक दिया है और वो चेक dishonour हो जाता है या बाउंस हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए। और वीडियो के लास्ट में एक 2024 का माननीय Supreme Court ऑफ इंडिया का cheque bounce का केस एक्सप्लेन करूंगा, जिसका डिसीजन 7 अगस्त 2024 को गाइडलाइन के साथ आया। ये केस दत्तात्रेय वर्सेस शरणप्पा के बीच हुआ था, जिसमें लोन देने वाले की हार हुई थी। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसे चेक कब दिए जाते हैं? सबसे पहली बात कि आपने किसी को कैश में लोन दिया और सिक्योरिटी के लिए चेक ले लिया। दूसरी बात कि आप बिजनेस करते हैं और आपने एक कस्टमर को माल बेचा और पेमेंट के लिए चेक ले लिया। इसी तरीके के और भी ट्रांजैक्शन होती है जहां पर इस तरीके का एडवांस चेक आता है। Cheque bounce से रिलेटेड सारे प्रोविजंस Negotiable Instrument Act 1981 के सेक्शन 138 से लेकर 142 के अंदर दिए हैं। अब इन सभी प्रोविजंस को लाने का मकसद ये था कि लोगों का चेक जैसे इंस्ट्रूमेंट में विश्वास बना रहे कि और वो चेक के थ्रू लेन देन करते रहें। आज के टॉपिक को मैं एक एग्जाम्पल से डिस्कस करूंगा। मान लीजिए कि करण ने एक दस हजार रुपये का चेक रिया को दिया। रिया सिंह ने उस चेक को बैंक में डिपॉजिट किया, लेकिन cheque dishonour हो गया। Cheque dishonour होने के अब तीन कारण हो सकते हैं। पहला कि करण के बैंक अकाउंट के अंदर पैसे ही नहीं थे। दूसरा, करण ने अपना बैंक अकाउंट क्लोज कर दिया। तीसरा, या फिर स्टॉप पेमेंट कर दिया। स्टॉप पेमेंट का मतलब यह है कि करण ने अपने बैंक को यह इंस्ट्रक्शन दी कि इस चेक की पेमेंट ना की जाए। और ये रीजन आपको पता होना बहुत जरूरी है क्योंकि कोर्ट केस में काम आता है। और ये रीजन पता चलता है बैंक मीमो से। अब cheque bounce होता है तो बैंक ओरिजिनल चेक के साथ आपको एक डॉक्यूमेंट भेजता है जिसे मेमो कहते हैं। उस मेमो के अंदर वो cheque bounce का रीजन लिखा हुआ होता है। ये मेमो लीगल डॉक्यूमेंट है, इसे संभाल कर रखें जब तक कि आपको अपने पैसे मिल नहीं जाते। अब चेक तो बाउंस हो गया, अब रिया के पास क्या रास्ता है अपने पैसे वापस लेने का? दोस्तों, रिया के पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता आपसी बातचीत, दूसरा रास्ता कोर्ट केस। लेकिन कोर्ट केस एकदम से नहीं होता, इसके लिए आपको पहले से कुछ तैयारी करनी होती है। इन तैयारियों को मैं अभी आगे डिस्कस करूंगा, लेकिन पहले बात करते हैं आपसी बातचीत की। कई बार क्या होता है कि बैंक में कोई दूसरा चेक पहले से लग गया, इसलिए गलती से रिया वाला cheque bounce हो गया। इसलिए आप पहले पार्टी से बात करो और अपने पैसे की डिमांड करो। अगर पार्टी आपका फ़ोन पिक नहीं करती या फिर बहाने बनाती है या फिर आपके पैसे देने में आनाकानी करती है, तो यहाँ से आपके लिए दूसरा रास्ता शुरू होता है कोर्ट केस का। अब रिया करण पर कोर्ट केस कर सकती है, लेकिन ये केस करने के लिए तैयारी करनी होगी और उससे पहले कुछ लीगल कार्रवाई भी है जो कि करनी होगी। वो कार्रवाई क्या है कि सबसे पहले बैंक से ओरिजिनल चेक और मेमो रिसीव होने के बाद एक महीने के अंदर अंदर रिया करण के घर पर या ऑफिस में, जहां पर भी करण रहता है, वहां पर एक नोटिस सर्व करे। ये नोटिस लीगल नोटिस कहलाएगा कि आपका दिया cheque dishonour हो गया, इसलिए मेरा पैसा मुझे वापस दिया जाए। और इस नोटिस में क्या लिखना है इसका फॉर्मेट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
आपके कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना, और वो Supreme Court वाला केस आप जरूर सुनना जिसे मैं आगे एक्सप्लेन करने वाला हूं, जिसे सुनकर आप और ज़्यादा मजबूत हो जाओगे। और दूसरी बात क्या है कि नोटिस सर्व होने के 15 दिन के अंदर करण को रिया को ये पेमेंट देनी होगी। अगर करण 15 दिन में ये पेमेंट नहीं देता है तो यहाँ से फ्रॉम सिक्सटीन्थ डेज रिया का कॉज ऑफ एक्शन शुरू हो जाता है Section 138 में कोर्ट केस का। cheque dishonour का केस कहाँ पर फाइल होगा? फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास या फिर मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के पास। यहाँ पर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता क्योंकि ये सारा काम एक एडवोकेट का है, इसलिए आप किसी अच्छे से एडवोकेट को हायर कीजिए जिसे आप जानते हैं या फिर आपके घर के या ऑफिस के आसपास नियर बाई रहता हो, और प्रोसीड कीजिए। केस को रजिस्टर करने के लिए चार डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। पहला डॉक्यूमेंट ओरिजिनल चेक की कॉपी, दूसरा बैंक मेमो जो चेक के साथ आपको बैंक से मिला था जिसमें वो रीजन लिखा हुआ था कि ये cheque dishonour क्यों हुआ था, तीसरा डिमांड नोटिस जिसका फॉर्मेट मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया था, और चौथा डिमांड नोटिस का पोस्टल रिसीट। अब इस पोस्टल रिसीट में बड़ा झोलझाल होता है, बस यहाँ थोड़ा सा आप मेरी एक बात को समझ लीजिए और आप ज़्यादा मजबूत हो जाओगे। ये पोस्टल रिसीट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसी से रिया को पता चलेगा कि मेरा नोटिस एक्चुअल में करण के घर या ऑफिस में डिलीवर हुआ है या नहीं हुआ है, वरना लोग कोर्ट में ये बहाना बना देते हैं कि मुझे तो कोई नोटिस मिला ही नहीं था। लेकिन कोई भी कोर्ट केस करने से पहले मेरी ये सलाह है कि कोर्ट केस तब करें जब आप डॉक्यूमेंट से मजबूत हो जाएं, क्योंकि कोर्ट में दुनिया भर के सच और झूठ चलते हैं। लोग अपने आप को बचाने के लिए पता नहीं क्या-क्या हथकंडे अपनाते हैं, सो बी केयरफुल। अब बात करते हैं उस Supreme Court केस की जिसका जिक्र मैं बार-बार कर रहा हूं। उस केस में इसके अलावा कुछ और भी डॉक्यूमेंट सामने आए जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। जी हाँ, वो केस हुआ था श्री दत्तात्रेय वर्सेस शरणप्पा के बीच में। इसमें दत्तात्रेय ने 2013 में एक कोर्ट केस किया कि मैंने 2 लाख रुपए शरणप्पा को एज ए लोन दिए थे, लेकिन शरणप्पा ने वो पैसे मुझे वापस नहीं दिए और कोर्ट केस हो गया। पहले केस ट्रायल कोर्ट में चला, लोन देने वाला हार गया। उसके बाद हाई कोर्ट में अपील फाइल हुई जिसमें अगेन लोन देने वाला हार गया और लास्ट में 3 मार्च 2023 को यह केस चला गया Supreme Court ऑफ इंडिया के अंदर, जिसका डिसीजन आया 7 अगस्त 2024 को। इसमें शरणप्पा ने अपने बचाव में क्या कहा ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि कोर्ट केस करने से पहले ये बचाव अगर आपने कर लिया तो समझ लीजिए कि आप कोर्ट केस जीत गए। बचाव में क्या कहा, पहली बात कि मैंने ये चेक दत्तात्रेय को दिया ही नहीं था बल्कि किसी और को दिया था। दूसरी बात, दत्तात्रेय की बैंक स्टेटमेंट में मुझे लोन देने जैसी कोई ट्रांजैक्शन है ही नहीं। तीसरी बात, दत्तात्रेय ने ना ही अपने इनकम टैक्स रिटर्न में कभी इस लोन का जिक्र किया और ना ही किसी और डॉक्यूमेंट के अंदर इस लोन का जिक्र आया। चौथी बात, दत्तात्रेय की इतनी कैपेसिटी नहीं कि वो मुझे 2 लाख रुपए का लोन दे सके। और इन्हीं सब बातों को मुद्दा बनाकर ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट ने फैसला दिया शरणप्पा के फेवर में, और फाइनली Supreme Court ने भी अपना डिसीजन शरणप्पा के फेवर में दे दिया, यानी जिसके ऊपर लोन लेने का केस फाइल हुआ था। अब ये केस लैंडमार्क केस बन चुका है क्योंकि Supreme Court of India last authority है। देखिए दोस्तों, मैं वकील नहीं हूं, इसलिए मैंने सिर्फ आपको मेन फैक्ट्स ही बताए हैं।
अब मैं आपको अपनी ओर से अपने टिप्स बताता हूँ। अब यहाँ पर मजबूत डॉक्यूमेंट क्या निकल के आया कि आईटीआर लोन के केस में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब मैं अपने टिप्स शुरू करता हूँ। अगर लोन आपने कैश में दिया है तो कोर्ट केस की तरफ ना चलें, आपस में ही मसले को सुलझा लें। दूसरी बात, अगर किसी का लोन देने का बिजनेस है तो मैं यूँ कहूँगा कि लोन लेने और लोन देने का सारा काम बैंक के थ्रू करें। दोस्तों आई होप कि cheque dishonour का ये वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा। Do comments below, how do you find this video. आपके कमेंट्स और सवाल हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करते हैं। That's it for now, see you in my next video. Bye bye.